इस वीडियो में हम बात करेंगे यूजर Defined Exception की, कि Python के अंदर आप अपनी खुद की एक्सेप्शन बना के कैसे उसको रेज कर सकते हैं, कैसे उसको हैंडल कर सकते हैं। तो यहाँ पर यूजर Defined Exception बनाने का तरीका है, यहाँ पर जो भी आपके पास एक्सेप्शंस है ना, वो हैं क्लासेस की फॉर्म में, क्लासेस ऑब्जेक्ट्स की फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला है कि आपको यूज करना पड़ेगा क्लास कीवर्ड। फिर जो आपने अपनी एक्सेप्शन का नाम रखना है उसका नाम, जैसे आप लिखा माई एक्सेप्शन, ये आपकी एक्सेप्शन का नाम है। फिर ये है एक्सेप्शन क्लास, जिसकी सब क्लासेस हैं सारी की, जो हमने अभी तक डिस्कस की थी ना, बिल्ट इन या स्टैंडर्ड एक्सेप्शन Python के अंदर, वो सारी की सारी इसी की सब क्लासेस हैं। फिर इसका नाम आप यूज करोगे। फिर ये है डेफिनेशन, ये आपके पास होता है फंक्शन को डिफाइन करने के लिए। और फिर ये आपके पास है एक दो अंडरस्कोर आएंगे यहाँ पर, वन टू, ठीक है, यहाँ पर भी, ठीक है। ये है आपका कंस्ट्रक्टर, क्लास के अंदर ये क्या है, कंस्ट्रक्टर, ठीक है। ये आपके पास है ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये आपके पास है आर्गुमेंट। तो यहाँ पर सेल्फ डॉट मैसेज के अंदर ये आपके पास आर्गुमेंट पास हो जाता है। ये आर्गुमेंट वो है जो आप अपने प्रोग्राम के थ्रू इस कंस्ट्रक्टर में पास करेंगे, ठीक है। फिर जब आप अपनी एक्सेप्शन को बना लोगे, ठीक है, फिर इस एक्सेप्शन को आप चाहते हैं कि आपके पास किसी कोड में एरर आ सकता है रन टाइम पे, ठीक है, तो उस लाइन में किसी कंडीशन के बेस पर आप अपनी एक्सेप्शन को रेज कर सकते हैं। जैसे जो बिल्ट इन एक्सेप्शन थी उनको रेज करने की जरूरत नहीं थी, वो बिल्ट इन थी, वो ऑटोमेटिकली रेज हो जाती थी, ठीक है। लेकिन ये आपने एक्सेप्शन बनाई है, ठीक है, तो किसी कंडीशन के बेस पर या बिनी, बिना कंडीशन में भी आप इस अपनी एक्सेप्शन को रेज करेंगे। उसके लिए ये एक कीवर्ड है रेज, ठीक है। ये एक्सेप्शन का नाम है, मतलब एक्सेप्शन क्लास का नाम है जो आपने बनाई है, ठीक है। और ये एक मैसेज है जो आप शो करना चाहते हैं एक्सेप्शन जनरेट के दौरान, ठीक है। ये सिंगल इन्वर्टेड कॉमा है और इसके बीच में एक मैसेज है, ठीक है। फिर ये है ट्राई ब्लॉक, ठीक है। फिर जो एक्सेप्शन रेज होगी उसको आप या तो मेनली ये क्या ट्राई ब्लॉक में ही आता है, ठीक है। ये जो रेज है ना, रेज माई एक्सेप्शन, ये ट्राई ब्लॉक के अंदर ही आएगा, ठीक है। लेकिन ये सेपरेट दिखा दिया कि आपको अपनी एक्सेप्शन रेज करनी पड़ेगी सिर्फ दिखाने के लिए, आगे एग्जाम्पल में देखेंगे हम, ठीक है। फिर जब वो एक्सेप्शन जनरेट होगी उसको हैंडल करने के लिए एक्सेप्ट ब्लॉक है। यहां पर आप लिखोगे एक्सेप्ट, अपनी एक्सेप्शन का नाम एज, यहां पर ये ऑब्जेक्ट का नाम है, ये कुछ भी हो सकता है, एज इसी एज ए कीवर्ड है, ये ऑब्जेक्ट का नाम है। जो मैसेज आप पास कर रहे हो ना अपनी एक्सेप्शन रेज के दौरान, ये मैसेज यहाँ पर आ जाएगा, फिर आप इसको प्रिंट के जरिए शो कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके पास था कि किस तरह से एक सिंटेक्स है कि आप अपने यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन को बना सकते हो। तो ये एक एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल में आपको ये एज इट इज लिखना पड़ेगा, क्लास, ये आपके एक्सेप्शन का नाम है, ये एक्सेप्शन क्लास है, ठीक है। फिर डेफ इनिट, ये इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा। फिर आ गया ट्राई ब्लॉक, ट्राई ब्लॉक है, ठीक है। यहाँ पर इसके अंदर लिखा हुआ है इनपुट फंक्शन, इनपुट में लिखा है एंटर इवन नंबर। तो यहाँ पर आप क्या करना चाहते हैं, अपने प्रोग्राम के अंदर इवन नंबर एंटर करना चाहते हैं, ठीक है। तो इनपुट फंक्शन की हेल्प से आपने उस नंबर को एंटर कराया, तो ये जो नंबर आएगा वो एज ए स्ट्रिंग होगा, उसको आपने इंटीजर की हेल्प से टाइप कास्ट कर लिया और ए को दे दिया, ठीक है। अब आप चेक करोगे कि जो आपने नंबर डाला है वो इवन है या नहीं, ठीक है। आपने यूज किया ए मॉडुलस टू, मॉडुलस क्या देता है हमें, रिमाइंडर। अगर इवन नंबर होगा तो टू से डिवाइड होकर जीरो हो जाएगा, पर यहां पर लगा है नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। अगर वो जीरो हो गया तो कंडीशन फेल, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर वो नंबर इवन नहीं होगा, ठीक है, तो नॉट इक्वल टू जीरो, तो ये भी not equal to zero, condition true हो गई। फिर यहां पर आ जाएगा, यह है रेज कीवर्ड, ये आपकी एक्सेप्शन को रेज कर देगा, मतलब जनरेट कर देगा, ठीक है। और आपकी एक्सेप्शन का नाम है माई एक्सेप्शन, और यहाँ पर यह है मैसेज, ठीक है। सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में आपने लिखा नंबर इज नॉट इवन, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपकी एक्सेप्शन जनरेट होगी और उस एक्सेप्शन में ये मैसेज पास होगा, और हैंडल करने वाला कौन होगा, एक्सेप्ट ब्लॉक। तो ये है एक्सेप्ट, ठीक है। उसके बाद आपकी एक्सेप्शन का नाम एज ये ऑब्जेक्ट है, मतलब यहाँ पर रेज करने के दौरान जो भी आप मैसेज डाल रहे होगे वो इसके पास चला जाएगा, ठीक है, और प्रिंट की हेल्प से आपने उसको प्रिंट करा दोगे। तो इस तरह से एक यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन को बनाया जाता है, रेज किया जाता है और हैंडल किया जाता है, ठीक है। तो ये यूजर डिफाइंड एक्सेप्शन था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।